Hello friends, welcome to maa Saraswati academy. आज हम ETT paper-2 के लिए साइंस के सारे जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, जैसे बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, उनके जितने भी टॉपिक्स के अनुसार कौन-कौन से टॉपिक्स में से कैसा क्वेश्चन बनता है वो सारे आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहना। और वीडियो स्टार्ट करने के से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि जो हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट डिस्कस कर लेते हैं बायोलॉजी। तो बायोलॉजी किससे बना है? बायो प्लस लॉजी। बायो का मतलब होता है जीव जंतु और लॉजी का मतलब होता है स्टडी या साइंस। तो बायोलॉजी क्या है? जीव जंतुओं की स्टडी या साइंस को बायोलॉजी कहते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन तो पढ़नी होती है। उसके बाद है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। जितनी भी तरह के ऑर्गेनिज्म है, जैसे बैक्टीरिया या प्लांट्स के रिगार्डिंग, वो सारे आपने पढ़ लेने हैं। इसमें से एक या दो क्वेश्चन जरूर बन जाते हैं। साइटोलॉजी, साइटोलॉजी क्या होती है? साइटोलॉजी सेल की स्टडी को साइटोलॉजी बोलते हैं। तो सेल के रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आप पढ़ लेना। कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे पावर हाउस ऑफ सेल किसे बोलते हैं, और वेजिटेबल्स का रंग हरा लाल ये कैसे होता है, ये सारे क्वेश्चन इस तरह के बन जाते हैं। नेक्स्ट है जेनेटिक्स। तो जेनेटिक्स क्या होता है? जीन के, जीन की स्टडी को जेनेटिक्स बोलते हैं। तो जेनेटिक्स के भी जैसे कितने पिजन में, ह्यूमन बीइंग में कितने जीन्स होते हैं या सेल होते हैं या पेयर्स होते हैं, वो सारे इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। नेक्स्ट है structure of plant and animal cell. तो plant and animal cell, cell का तो उसमें साइटोलॉजी में कवर हो ही जाएगा आपका। प्लांट किंगडम, तो ये प्लांट किंगडम पांच तरह की प्लांट किंगडम होती है, तो आपने इसके बारे में भी देख लेना है। आगे plant morphology, plant tissue, photosynthesis, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है फोटोसिंथेसिस। इसमें कौन कौन सी गैसेस होती है और वो सारी आपने ध्यान से पढ़ लेनी है। आगे प्लांट हार्मोन्स, तो ये बायोलॉजी के कुछ टॉपिक्स है और भी बायोलॉजी टॉपिक है जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। नेक्स्ट है प्लांट डिजीज। जितने भी तरह के पौधों, पेड़ पौधों की जितनी भी बीमारियां होती है उनके बारे में आपने पढ़ लेना है।
नेक्स्ट है mode of nutrition in plant. उससे नेक्स्ट है control and coordination in plant और sexual reproduction in flowering plant. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, इससे क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। जैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एक तो सेक्सुअल मेथड होता है, एक एसेक्सुअल मेथड होता है। तो एसेक्सुअल मेथड पांच तरह के होते हैं। इन पांचों तरह तरीके में से एक क्वेश्चन आपका पूछा ही पूछा जाता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आप बोल सकते हो इसको। उसके बाद है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, हमने भी इसकी बात कर ली है। ट्रांसपोर्टेशन इन सिस्टम, तो ट्रांसपोर्टेशन भी ये जो जाइलम होता है वो ट्रांसपोर्ट का पार्ट है एक, जो वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है, तो ये भी आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, इम्पोर्टेंट पार्ट है ये। नेक्स्ट है respiration and excretion in plants. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है जैसे ह्यूमन बीइंग में वैसे ही प्लांट्स में होता है, तो ये ध्यान रखना है। The cell, the cell cytology वही है, तो आपने ये यहाँ पर ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, तो वही चीज़ है। Control and coordination human reproductive system, excretory system in humans, heart, heart का भार कितना होता है और ये आर्टरी सिस्टम, वेंस, ये क्वेश्चन आ जाते हैं। ऑक्सीजन कौन लेकर जाता है बॉडी के अंदर और आर्टरी और वेंस का क्या फंक्शन होता है, हार्ट से रिलेटेड है ये। उसके बाद ब्लड के फंक्शन है, कंपोजिशन है, डाइजेस्टिव सिस्टम और सेल डिवीजन है। तो ये इतने जितने भी टॉपिक मैंने बताए हैं बायोलॉजी के, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है और किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी मैंने बता दिए हैं। अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं फिजिक्स। तो फिजिक्स को भौतिक विज्ञान बोलते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है फिजिक्स के अंदर वो है unit and dimension. Most important है, यूनिट पूछे ही पूछे जाते हैं। इसके अंदर एसआई यूनिट पूछ लिए जाते हैं। एसआई का मतलब है स्टैंडर्ड इंटरनेशनल, जो इंटरनेशनल कुछ देशों के, जैसे ब्रिटिश रूल हो गया, थर्मल रूल हो गया, ये सारे यूनिट्स है। जैसे फोर्स का यूनिट क्या है, एनर्जी का यूनिट क्या है, तो इस तरह से यूनिट आपने सारे ध्यान में रख लेने हैं। नेक्स्ट है मोशन, गति, वर्क, एनर्जी एंड पावर। तो मैं आपको बता दूं कि मैं आपको बता दूं कि ये जितने भी टॉपिक्स हैं यहाँ पर जो हमने डिस्कस किए हैं, ये आपको टेंथ और नाइन्थ की किताब में सारे एन सी ई आर टी की किताब में सारे मिल जाएंगे। तो ये आपने आपने ध्यान में रख लेना है N C E R T.
नेक्स्ट है ग्रेविटेशन, जो जी की वैल्यू कितनी होती है और ये बड़े जी की वैल्यू कितनी होती है, ये आपने ध्यान में यहाँ पर रख लेना है। आगे प्रेशर, फोर्स अपॉन एरिया, इसके क्वेश्चंस और जो यूनिट होता है वो ध्यान में रख लेना है। फ्लोटेशन ये वाटर से रिलेटेड है। सरफेस टेंशन भी वाटर से, जो वाटर का जो पानी गोल हो जाता है या स्फेरिकल, जितने भी स्फेरिकल चीज़ें हैं वाटर से रिलेटेड, वो सारी सरफेस टेंशन से बनती है। विस्कोसिटी, विस्कोसिटी की वजह से पानी जो मूव करता है। इलास्टिसिटी, लचकीलापन कितना है वो आपने यहाँ पर देख लेना है। नेक्स्ट है simple harmonic motion, S H M, most important है। वेव, सुपरसोनिक, इंफ्रासोनिक, ये सारी देख लेनी है। साउंड वेव, फ्रिक्वेंसी बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज, वो आपने ध्यान रख लेनी है। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, लाइट का टॉपिक है, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी और करंट इलेक्ट्रिसिटी है, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आगे है मैग्नेटिज्म, मैग्नेट वाले, चुंबक वाले। नेक्स्ट है atomic and nuclear physics. Next है साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट, जितने भी इंस्ट्रूमेंट है किस चीज़ के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है वो सारे आपने यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। इन्वेंशंस, किस चीज़ की इन्वेंशन किसने की थी, जैसे रेडियम की मैरी क्यूरी ने की थी, पीरियोडिक टेबल की किसने की थी, दिमित्री मेंडलीव ने, तो ये सारी आपने ध्यान में रख लेनी है। रेडियो एक्टिविटी है नेक्स्ट, न्यूक्लियर फ्यूजन और फ्यूजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रॉनिक प्लस मैग्नेट, उनको मिलाकर बनता है ये। नेक्स्ट है फंडामेंटल फोर्स है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ मैटर है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट है और ह्यूमन आई मोस्ट इंपॉर्टेंट है ह्यूमन आई और इसके डिफेक्ट्स। नेक्स्ट पार्ट है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री से देखो बीस क्वेश्चन आएंगे पूरे टोटल ETT paper-2 में, या और भी कोई आपने अगर एग्जाम देना होता है तो केमिस्ट्री का वेटेज सबसे ज़्यादा रहता है, तो इसको पूरा ध्यान से देख लेना। सबसे पहला है मैटर, जितने भी हमारे आले दुआले चीज़ें हैं सराउंडिंग्स में वो सारी मैटर्स होती हैं। एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होती है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितने भी एटॉमिक नंबर्स हैं, जैसे पहले ट्वेंटी तक तो आपने वन टू ट्वेंटी तक तो आपने करना ही है, और, और भी आगे जैसे मरकरी का हो गया, H G S C, P B lead का हो गया, ए जी गोल्ड का हो गया, ये सारे आपने एटॉमिक नंबर याद करके इसकी स्ट्रक्चर बनाकर देख लेनी है। और इसमें आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, valency, valence electron, electronic configuration, ये सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे। आगे केमिकल बॉन्डिंग, बॉन्ड किस तरह से बनते हैं, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कितने ग्रुप है, कितने पीरियड है, अठारहवें ग्रुप को क्या बोलते हैं, सतारहवें ग्रुप को क्या बोलते हैं, ये सारे आपने ध्यान में रख लेने। ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन ये भी कुछ हद तक इम्पोर्टेंट है। Acid base and salt most important है। एसिड बेस एंड साल्ट्स में से पूछा जा सकता है कि इसमें कौन सा एसिड होता है या जो अंट होती है उसके डंग में कौन सा एसिड होता है, तो फॉर्मिक एसिड, ये ध्यान में रखना है। बिहेवियर ऑफ गैसेस, गैसेस की बिहेव किस तरह से करती है, ये सारे आपने ध्यान में रखने हैं। आगे इलेक्ट्रोलाइसिस सेल वाला कॉन्सेप्ट है, carbon and its compound, tenth chapter है, टेंथ का ये सिक्स चैप्टर है। फ्यूल्स, तो ये आपने इतनी चीज़ें ध्यान में रखनी है। आगे है मेटलर्जी, मेटल्स की स्टडी को मेटलर्जी बोलते हैं, जो ग्राइंड करते हैं उसको। Metals and non metal most important, कितने मेटल्स होते हैं कितने नॉन मेटल्स होते हैं, ये सारे आपने ध्यान में रखने हैं। Chemical reaction, radioactivity, electrochemistry, catalyst. Catalyst क्या होता है, जो कोई भी रिएक्शन को फास्ट कर देता है। हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोजन प्लस कार्बन से मिलकर हाइड्रोकार्बन्स मिलती है, बनती है, तो ये आपने ध्यान में रख लेनी है। Drugs and chemicals, fertilizers and concept of pH scale, most important है पीएच स्केल। पीएच स्केल इसका एक ना दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे ब्लड का पीएच वैल्यू कितना है, एनएसीएल का पीएच वैल्यू कितना है, तो ये आपने सारी तरह इस तरह की ये सारा कुछ ध्यान में रख लेना है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.